कहते हैं कि जिनके खुद के घर शीशे के हों वो दूसरों पर पत्थर नहीं फेंका करते। बिहार में सियासत इन दिनों गर्म है। बिहार में विधानमंडल का मानसून सत्र चल रहा है और इस मानसून सत्र में खूब हंगामा विपक्षी Bharatiya Janata Party के तरफ से किया जा रहा है। क्यों हंगामा किया जा रहा है कि तेजस्वी यादव जो बिहार के डेप्यूटी सीएम हैं, उन पर ईडी ने चार्जशीट दायर कर दी है। चार्जशीट में तेजस्वी यादव का नाम है, लिहाजा तेजस्वी यादव को इस्तीफा दे देना चाहिए, BJP यह मांग कर रही है। और इसी मांग के साथ BJP लगातार बिहार विधान सभा में, बिहार विधान परिषद में हंगामा कर रही है। आज दूसरे दिन भी बिहार विधानसभा की कार्यवाही स्थगित कर दी गई। लेकिन अब आपको Bharatiya Janata Party का इतिहास बता देते हैं, Bharatiya Janata Party के नेताओं का कारनामा भी आपको बता देते हैं। बृजभूषण शरण सिंह का नाम आपने सुना होगा, पिछले कुछ दिनों से वो काफ़ी चर्चा में है। Bharatiya Janata Party के सांसद हैं वो कैसरगंज, उत्तर प्रदेश से। इसके अलावा जो है वो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रमुख भी थे। उन पर कई सारे आप आरोप लगे, बड़े शर्मनाक आरोप लगे, यौन शोषण के आरोप लगे। अब चार्जशीट में उनका भी नाम है। चार्जशीट बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ भी आ गया है और वो भी किसने किया है? दिल्ली पुलिस ने किया है। और दिल्ली पुलिस जो कहती है बृजभूषण शरण सिंह के बारे में, वो सुनकर शर्म से झुक जाएंगे आप। लिखा हुआ है दिल्ली पुलिस की चार्जशीट में कि Bharatiya Janata Party के सांसद बृजभूषण शरण सिंह ने जो किया है वो उसके लिए वो कुकर्मों के हकदार हैं। उसमें लिखा हुआ है कि बृजभूषण शरण सिंह पर यौन उत्पीड़न, छेड़छाड़ और पीछा करने के लिए अपराधों के लिए मुकदमा चलाया जा सकता था और सजा भी दी जा सकती थी। ये बृजभूषण शरण सिंह के बारे में कहा जा रहा है। लेकिन बृजभूषण अभी भी BJP का सांसद है, उससे इस्तीफा नहीं मांगा जा रहा है। चार्ज शीटेड होने के बावजूद, किन मामलों में? यौन शोषण जैसे मामलों में। उसके बाद भी उनसे इस्तीफा नहीं लिए मांगा जा रहा है, उल्टे BJP से इस्तीफा मांगा जा रहा है। चलिए बृजभूषण शरण सिंह की बात खत्म कर देते हैं। महाराष्ट्र में भी पिछले दिनों सियासी उथल-पुथल देखने को मिला। सत्ता में थोड़ी सी इधर से उधर, मतलब जो महाराष्ट्र में BJP की सत्ता है वो मजबूत हुई। अब जो BJP की सत्ता में, जो BJP की वॉशिंग मशीन में धुलकर जो नेता वहां गए हैं उनके बारे में आपको बता देते हैं। दरअसल सबसे पहला नाम हम छगन भुजबल का ले लेते हैं। छगन भुजबल कभी एनसीपी के नेता थे, अब वो Bharatiya Janata Party के सहयोगी हैं। 2016 में ही मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में जमीन हथियाने का मामला था और छगन भुजबल का नाम चार्जशीट में आ चुका है 2016 में ही। अब छगन भुजबल मंत्री हैं। इसके आगे आइए, अजीत पवार जो उप मुख्यमंत्री बने हैं, सत्तावन कंपनियों के मालिक हैं। ईडी ने इनकी कई कंपनियों को शेल कंपनी भी माना है। और इसके बाद ईडी ने अजीत पवार और उनकी पत्नी से जुड़ी एक कंपनी के खिलाफ भी चार्जशीट दायर कर दिया है। हालांकि चार्जशीट में अजीत पवार या उनकी पत्नी का नाम नहीं है, लेकिन ईडी ने कहा था कि अलग से चार्जशीट में उनका नाम आ सकता है। यह मामला अक्टूबर 2021 का है। एक हसन मुशरिफ साहब भी मंत्री बने हैं, एनसीपी के थे, उनके बारे में भी ढेर सारे आलो आरोप Bharatiya Janata Party की तरफ से लगाए जाते थे। BJP के एक नेता ही थे किरीट सोमैया, और किरीट सोमैया तो इन नेताओं के खिलाफ मोर्चा खोले रहते थे, अभियान छेड़े रहते थे। हसन मुशरिफ पर भी डेढ़ सौ करोड़ रुपए से ज़्यादा के घोटाले के आरोप, छापेमारी सब कुछ हो चुका है इनके साथ। लेकिन उसके बाद हसन मुशरिफ भी मंत्री हो गए, अब BJP की वॉशिंग मशीन से नहाकर निकल गए। चलिए, इनको तेजस्वी यादव का इस्तीफा चाहिए, लेकिन अब हम बताते हैं Bharatiya Janata Party के कुछ और नेताओं का नाम। ये एबीपी न्यूज़ की रिपोर्ट है। हम आपको बता दें कि पिछले नौ साल में पिछले नौ साल में Bharatiya Janata Party ने कैसे कैसे नेताओं पर आरोप लगाए, भ्रष्टाचार का आरोपी बताया, छापेमारी हुई, सब कुछ हुआ, लेकिन आज वो BJP के साथ हैं तो कार्रवाई लगभग रोक दी गई है। हम आपको कुछ नाम जो है इनमें से बता देते हैं। हिमंता बिस्वा शर्मा असम के मुख्यमंत्री, वो कांग्रेस की सरकार में, जब तरुण गोगोई की सरकार थी वो सीएम थे असम के, तो हिमंता बिस्वा शर्मा मंत्री थे। उन पर शारदा चीट फंड घोटाले में सीबीआई ने आरोप लगाया था और शारदा ग्रुप के डायरेक्टर सुदीप्तो सेन से हर महीने 20 लाख रुपए लेने का आरोप लगाया था। और सीबीआई ने 2014 के नवंबर के महीने में आखिरी बार हिमंता से पूछताछ की, एबीपी न्यूज़ की यह रिपोर्ट है। और 2015 के अगस्त में जब हिमंता बिस्वा शर्मा BJP में शामिल हो गए, फाइल बंद हो गई और अभी भी वो असम के मुख्यमंत्री हैं। चलिए शुभेंदु अधिकारी का नाम ले लेते हैं, पश्चिम बंगाल, ममता बनर्जी की सरकार में मंत्री थे ये भी, और सीबीआई ने शारदा घोटाले में इनसे भी पूछताछ की थी और इन पर भी आरोप था कि सुदीप्तो सेन से फेवर लिया था। शुभेंदु पर बाद में नारदा स्टिंग ऑपरेशन में पैसा लेने का आरोप लगा, ईडी ने जांच शुरू की। शुभेंदु जब टीएमसी में थे तो जांच एजेंसियों की कार्रवाई शुरू हुई और 2022 में बंगाल पुलिस ने शुभेंदु के खिलाफ शारदा घोटाले की जांच शुरू की और BJP में जैसे ही गए सारा मामला जो है खत्म। शुभेंदु अधिकारी की बात। जितेंद्र तिवारी पश्चिम बंगाल आसनसोल के कद्दावर नेता थे और जब वो भी तृणमूल कांग्रेस में थे तो उन पर आरोप लगा था कि वो भाई कोयला चोर तस्कर, BJP ने आरोप लगाया और जितेंद्र तिवारी बाद में BJP में शामिल हो गए, काम खत्म हो गया। नारायण राणे, महाराष्ट्र की ही बात कर लेते हैं, यही किरीट सोमैया BJP को के जो नेता है, 1300 पन्नों का दस्तावेज सौंपा गया था। नारायण राणे BJP में शामिल हो गए, सारे काम खत्म हो गए। बीएस येदियुरप्पा, येदियुरप्पा पर तो भ्रष्टाचार के मामले पर उनको कुर्सी ही छोड़नी पड़ी थी। प्रवीण डारेकर, ये भी महाराष्ट्र के ही हैं। प्रवीण डारेकर डारेकर पर भी 2015 में मुंबई कोऑपरेटिव बैंक में 200 करोड़ रुपए के घोटाले का आरोप लगा, BJP ने खूब आरोप लगाया और 2016 में यही प्रवीण डारेकर BJP में शामिल हो गए, एमएलसी भी बन गए और 2022।
में आर्थिक अपराध शाखा जो है क्लीन चिट मिल गया और वो अभी भी मुंबई कोऑपरेटिव बैंक सोसाइटी के अध्यक्ष बने हुए। मतलब जब तक दूसरी पार्टी में रहे तब तक आरोपी BJP में गए, सारे आरोप खत्म। हार्दिक पटेल हार्दिक पटेल कांग्रेस में थे, 20 से ज्यादा केस दर्ज हुए, तड़ीपार घोषित कर दिया गया, BJP में शामिल हुए, सारा नाम खत्म हो गया। बहुत सारे ऐसे नाम हैं, अजीत पवार, मुकुल रॉय, बहुत सारे, कितने नाम बताए। और इनको तेजस्वी यादव का इस्तीफा चाहिए। Bharatiya Janata Party का दोहरा चरित्र आपके सामने है, बाकी बिहार की जनता फैसला कर ले कि भाई BJP में कोई शामिल हुआ तब तक वो दोष मुक्त हो गया और BJP में नहीं है, BJP का विरोधी है। चार्जशीट में तो नाम आते रहते हैं, चार्जशीट का मतलब ये थोड़ी हो कि सजा हो गई उनको, वो अपराधी हो गए। तो ऐसे में जो बिहार में BJP का रवैया है वो आपके सामने है, हमने पूरी रिपोर्ट आपके सामने रख दी है। वीडियो पसंद है तो शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।